माफ कीजिएगा, थोड़ी एक्स्ट्रा लिबर्टी ले ली है, लेकिन बेवजह नहीं ली है। शीर्ष न्यायालय ने फैसला सुनाने में सत्रह महीनों का समय जो ले लिया, जबकि supreme court ने तर्कों के समापन के बाद उच्च न्यायालयों द्वारा शीघ्र निर्णय सुनिश्चित करने के लिए दिशानिर्देश जारी कर रखे हैं और अवहेलना के लिए जब तब संबंधित उच्च न्यायालयों की निंदा भी की है। बात निकली है तो दूर तलक जाएगी और बात निकली है supreme court के चार मई के फैसले की वजह से, जिसमें भाजपा नेता कैलाश विजयवर्गीय और अन्य के खिलाफ सामूहिक बलात्कार और आपराधिक धमकी के एक आरोप की पुलिस जांच का निर्देश देने वाले कोलकाता के एक मजिस्ट्रेट के आदेश को रद्द करते हुए मजिस्ट्रेट को विवेक का प्रयोग कर इस मामले पर नए सिरे से विचार करने को कहा है। चलिए इससे पहले हम आगे बढ़े, आपसे अनुरोध है देशहित में राइट विचारधारा को मजबूती से रखने के लिए हमारे हाथों को सशक्त करें। हमें गूगल पे या फोन पे के माध्यम से हमें सहायता राशि नीचे दिए नंबरों पर भेज सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। पूरा मामला क्या है? भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव और दो अन्य पर एक महिला से बलात्कार करने और उसे और उसके बेटे को जान से मारने की धमकी देने का आरोप लगाया गया था। जब पुलिस ने कथित तौर पर विजयवर्गीय और अन्य के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने से इनकार कर दिया तो शिकायतकर्ता ने एक सिटी मैजिस्ट्रेट के हस्तक्षेप की मांग की। मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट अलीपुर द्वारा उनके आवेदन पर विचार करने से इनकार करने पर शिकायतकर्ता को कलकत्ता हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाना पड़ा, जिसने उसके आपराधिक पुनरीक्षण आवेदन को अनुमति देते हुए मामले को मजिस्ट्रेट के पास वापस भेज दिया। इसी आदेश को तीनों आरोपियों ने supreme court में चुनौती दी थी। एक महत्वपूर्ण घटनाक्रम में विशेष अनुमति याचिकाओं के लंबित रहते हुए भी मजिस्ट्रेट ने शिकायतकर्ता के आवेदन को स्वीकार कर लिया और पुलिस को इसे एफआईआर मानने और यौन उत्पीड़न और आपराधिक धमकी के आरोपों की जांच शुरू करने का निर्देश दे दिया था। माननीय उच्चतम न्यायालय में मामले की सुनवाई पूरी हुई, जिसके उपरांत 12 दिसंबर 2021 को फैसला सुरक्षित रख लिया गया था और अब 4 मई 2023 को फैसला सुनाया गया है। इसके अनुसार मजिस्ट्रेट द्वारा मिले रिमांड पर ऑर्डर को no independent application of mind बताते हुए खारिज कर दिया है। यह भी कहा है मजिस्ट्रेट इस मामले में आरोपियों के खिलाफ विवेक का प्रयोग कर इस मुद्दे पर नए सिरे से विचार करे कि क्या इस मामले में आरोपियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने की जरूरत है।
कुल मिलाकर रिमांड पर दिए गए आदेश को खारिज करते हुए मामले को पुनः रिमांड ही कर दिया। और ऐसा सिंगल बेंच ने नहीं, बल्कि दो विद्वान जजों की बेंच ने किया है। निर्णय देने में लगभग सत्रह महीने की इस विलंब पर इसीलिए सवाल है, क्या शीर्ष अदालत खुद उन मजबूरियों से मुक्त है जिन्हें छोड़कर त्वरित फैसला देने का निर्देश जस्टिस के टी थॉमस और जस्टिस आर पी सेठी ने अनिल रॉय बनाम बिहार राज्य के मामले में दो शून्य शून्य एक में ही दिया था और साथ ही दिशा निर्देश भी जारी किए थे। इन दिशा निर्देशों में दलीलें पूरी होने के तीन महीने बीत जाने के बाद पक्षकारों को जल्द फैसले के लिए अर्जी दाखिल करने की अनुमति देना और छह महीने के भीतर फैसला नहीं सुनाए जाने पर दूसरी पीठ द्वारा फिर से सुनवाई के लिए मुख्य न्यायाधीश को आवेदन देना शामिल था। एक अन्य मामले में बॉम्बे हाईकोर्ट द्वारा निर्णय के ऑपरेटिव हिस्से की घोषणा करने और अंत में अंतर्निहित तर्क का खुलासा करने के बीच नौ महीने का अंतराल था। तब supreme court की जस्टिस संजय किशन कौल और हृषिकेश रॉय की पीठ ने विलंब पर कड़ी आपत्ति जताते हुए कहा था, इसका समर्थन नहीं किया जा सकता। न्यायिक अनुशासन के लिए निर्णय देने में तत्परता की आवश्यकता होती है। साल 2022 में फिर से supreme court ने अदालत में ऑपरेटिव हिस्से को निर्धारित करने के चार महीने बाद अंतिम निर्णय प्रकाशित करने के लिए इलाहाबाद हाईकोर्ट की खंडपीठ को फटकार लगाई थी। supreme court ने तो फैसला सुनाए जाने और इसे हाईकोर्ट की वेबसाइट पर अपलोड किए जाने के बीच अत्यधिक देरी पर भी आपत्ति जताई है। कुल मिलाकर मामलों में फैसला सुरक्षित रखे जाने की बात सुनाने के विलंब पर शीर्ष न्यायालय द्वारा निंदा की जाती रही है। वो अंग्रेजी में कहावत है, प्रैक्टिस what you preach, और हिंदी में जो है सो शीर्षक है ही। क्या supreme court द्वारा इसी प्रकार के विलंब को नजरअंदाज किया जा सकता है? एक तर्क दिया जा सकता है कि supreme court शीर्ष है जिसके अधिकांश फैसले अंतिम होते हैं, अपरिवर्तनीय होते हैं और इसलिए फैसला सौंपने के पहले अधिक समय दिया जाना चाहिए। परंतु तर्क गले नहीं उतरता क्योंकि शीर्ष है तो इनके जस्टिस भी देवताओं के भगवान हुए ना। उनकी विद्वता अतुलनीय है, कुशाग्रता विलक्षण है और वे समय के मोहताज नहीं हैं। हाँ, यदि निर्णय संवैधानिक बेंच को देना है, समय लग सकता है, चूंकि गहन सोच विचार की आवश्यकता होती है और तदनुसार निर्णय भी विस्तृत होता है, जैसे कि अयोध्या विवाद का फैसला एक हज़ार पैंतालीस पन्नों का था। हाल ही महाराष्ट्र विवाद का निर्णय 200 पन्नों में है। परंतु जिस मामले से बात निकली है, पुनः रिमांड के संक्षिप्त से निर्णय में सत्रह महीने लगा देने का औचित्य समझ के परे है। ताजुब ही है ना निर्णय मजिस्ट्रेट से विवेक का प्रयोग करने के लिए कह रहा है और निर्णय लेने वालों ने क्या खूब विवेकशील सत्रह महीने लगा दिए। दुनिया भर में सबसे ज्यादा जनसंख्या वाले इस विशाल देश में न्याय दिलाने के लिए एक supreme court, 25 हाई कोर्ट और असंख्य स्थानीय न्यायालय हैं, जिनके अलग-अलग क्षेत्राधिकार है। फिर भी परमानेंट प्रॉब्लम न्याय में विलंब ही है और जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड सरीखे डिक्टम को शिकस्त देने के लिए ही त्वरित न्याय के उपायों की चर्चा की जाती है। समय समय पर supreme court ने अधीनस्थ न्यायालयों को लिटिगेंट्स को आवश्यकता से अधिक समय तक अधर में लटकाए रखने के लिए फटकार लगाई है। न्याय तुरंत मिले सुनिश्चित करने के लिए उच्चतम न्यायालय समय समय पर गाइडलाइन जारी करती रहती है और यदि कहें दिशा निर्देशों का संग्रहालय ही निर्मित हो गया है, अतिशयोक्ति नहीं होगी। लेकिन जब बात घर supreme court की हो तो खेल के नियम क्या है? खुद पहरेदारों की रखवाली कौन करेगा? यदि शीर्ष अदालत के लिए अलग स्टैंडर्ड है, उन्हें विस्तृत रूप से स्पष्ट किया जाना चाहिए। आपसे अनुरोध है देशहित में इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। हमें और आगे बढ़ने में हमारी आर्थिक मदद करें। आप हमें गूगल पे या पेटीएम के माध्यम से हमारी मदद कर सकते हैं। हमारा नंबर है नौ नौ एक एक नौ पाँच पाँच सात एक नौ। आप सभी से एक अनुरोध और करना चाहेंगे, यदि आपको हमारे कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसी चैनल की अन्य वीडियो को भी जाकर देखें और कम से कम दस ग्रुपों में या अपने हितमित्रों तक इस वीडियो को शेयर करें। और हाँ, यदि आपके पास कोई इस तरह की रिसर्च बेस कोई कंटेंट है तो उसे भी हमारे नीचे दिए नंबर नौ नौ एक एक नौ पाँच पाँच सात एक नौ पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। हम आपके नाम को गुप्त रखेंगे और यदि आप चाहते हैं कि हम आपका नाम अपने चैनल पर ले तो उसके लिए भी आप हमें अपनी लेख के माध्यम से अपने विचार को लिखें। भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंद।